जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान के ऊपर हुए जो दो बड़े आतंकी हमले हैं उसके बारे में बात करेंगे। पहला हमला जो कि सबसे बड़ा हमला हुआ है वो हुआ है बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान में एक ओरमारा जगह है, ये जगह जो कोस्टल हाईवे है उसी के एकदम पास में है। कोस्टल हाईवे Makran कोस्ट के पास में पड़ता है। इसी हाईवे पे एक बोजी टॉप का इलाका है जहाँ पे पाकिस्तानी जो एफसीज़ हैं उनका कॉन्वॉय जा रहा था। वो गार्ड कर रहे थे OGDCL जो पाकिस्तानी आ, पाकिस्तानी एक Oil and Gas company है, उसके कॉन्वॉय को गार्ड कर रहे थे। ये लोग सिक्योरिटी प्रोवाइड करा रहे थे और इन्हीं को निशाना बनाया गया है, जिसमें करीब पंद्रह पाकिस्तानी एफसीज़ की जान चली गई है। एफसीज़ का मतलब यहाँ पे Frontier Corps है। जैसे अपने यहाँ सीआरपीएफ है वैसे पाकिस्तान में Frontier Corps है जो एक पैरामिलिट्री विंग है और इनका काम है बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में जो security and law law and order है उसको मेंटेन करना। तो इसमें जो पाकिस्तानी पैरामिलिट्री के जवान थे एफसीज, उन पे हमला हुआ है और करीब पंद्रह लोगों की जान चली गई है अभी तक की न्यूज़ में। आगे इसमें कैजुअलिटी बढ़ने की आशंका है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग घायल हैं और इनको ओरमारा के पास एक पाकिस्तान का नेवी का एक बेस है तो वहाँ के हॉस्पिटल में शिफ्ट कराया गया है। तो हो सकता है ये कैजुअलिटीज़ और बढ़ जाएं। अब ये जानते हैं कि आखिरकार बलूचिस्तान में आए दिन हमले क्यों होते रहते हैं पाकिस्तानी फोर्सेस पे। उसको जानने के लिए बलूचिस्तान इश्यू जानना बहुत ज़रूरी है। बलूचिस्तान इश्यू है क्या? तो बलूचिस्तान इश्यू ऐसा है कि ये जो पूरा पाकिस्तान है, ये जो रेड इलाका है और ये जो ग्रीन इलाका है, इसको मिला के ये पूरा पाकिस्तान है। पाकिस्तान के चार बड़े प्रोविंस हैं। जैसे इंडिया में स्टेट्स होते हैं, इंडिया में स्टेट्स हैं, वैसे ही पाकिस्तान में प्रोविंस हैं। पाकिस्तान में चार प्रोविंस हैं। पहला है जो सबसे बड़ा है वो है बलूचिस्तान, दूसरा सिंध है, तीसरा पंजाब, चौथा खैबर पख्तूनख्वा। अब जो बलूचिस्तान है वो सबसे बड़ा है, ये करीब बयालीस परसेंट है पूरे पाकिस्तान का। और इससे ये समझ में आता है कि कहीं ना कहीं ये आधा पाकिस्तानी है। मतलब अगर ये इलाका पाकिस्तान से अलग हो जाता है तो पाकिस्तान की आधी ज़मीन ही चली जाएगी। दूसरी, यहाँ पे जो Oil and natural resources हैं वो पाकिस्तान के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मतलब पाकिस्तान की इकॉनमी कहीं ना कहीं इस पे डिपेंड करती है। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है ग्वादर, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के लिए। अब यहाँ मामला क्या है, इश्यू क्या है? इश्यू यह है कि बलूचिस्तान के लोगों को लगता है कि 1948 के बाद से पाकिस्तान ने यहाँ अवैध कब्जा करके रखा हुआ है और वो इसको एक फ्री नेशन बनाना चाहते हैं। मतलब कि वो एक आज़ाद मुल्क चाहते हैं जिसके लिए वहाँ पे कई सारे फाइटिंग रेबल्स ग्रुप तैयार हो गए हैं, जिसमें बीएलए है, ब्रास है, बीआरए है। ये लोग Pakistan army के ऊपर अटैक करते रहते हैं और ये अटैक तब से बढ़ गया है जब से चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट यहाँ आना शुरू हुई है। मतलब जब से ये CPEC वाला रूट बन रहा है जिसमें ये हुआ है कि पाकिस्तान को कनेक्ट किया जाएगा चाइना से। मतलब ये जो पाकिस्तान का ग्वादर पोर्ट है ये कनेक्ट करेंगे चाइना के जो सिंजियांग है उस इलाके से। तब से इस इलाके में ज़्यादा अटैक्स हो रहे हैं, Pakistan army के ऊपर भी, पाकिस्तानी FC के ऊपर भी और कुछ चाइनीज़ इंजीनियर्स पे भी अटैक हुआ है। क्योंकि बलूचिस्तान के लोग नहीं चाहते हैं कि सीपेक पे काम हो, उन्हें लगता है कि एक बार चाइनीज़ यहाँ आ जाएंगे, ये पूरा इलाका पाकिस्तान चाइनीज़ को लोन में दे सकता है या कहीं ना कहीं चाइनीज़ का एक एक कॉलोनियल रूल यहाँ पे स्थापित हो सकता है। इसलिए अभी अटैक्स और बढ़ गए हैं। अब जो जानने वाली बात है वो ये है कि आखिरकार अभी ये हमला कहाँ हुआ है। अभी हमला हुआ है इस कोस्टल हाईवे पे, ये जो ग्वादर से कराची की तरफ हाईवे जाता है इसी पे हमला हुआ है। यहाँ पे एक ओरमारा जगह है, यहीं पे हमला हुआ है और इस इलाके में ये हमला पहली बार नहीं हुआ है। इस इलाके में आए दिन हमला होते रहते हैं और इसी हाईवे पे ही होते रहते हैं। पिछले साल अप्रैल में भी ऐसा ही एक केस हुआ था जहां पे बस से उतार के चौदह पाकिस्तानी नेवी के सोल्जर्स को किलिंग कर दी गई थी, उसे Makran मैसेकर भी कहा जाता है। पिछले साल ही ये घटना अंजाम दिया गया था जिसमें आतंकवादियों ने क्या किया था कि जो पाकिस्तानी नेवी की लोग बैठे थे उनसे आईडी कार्ड मांगा गया था और उनके आईडी कार्ड को पहचान कर कर एक एक कर को सिविलियन से अलग करके उन्हें गोली मार दी गई थी। तो पाकिस्तान में ऐसे हमले इस इलाके में हर साल होते हैं, हर बार होते हैं। तो ये मामला काफ़ी सेंसिटिव है पाकिस्तान के लिए और कहीं ना कहीं यहाँ पे Pakistan army बहुत बैकफुट पे भी रहती है, क्योंकि उन्हें सीपेक जो है वहाँ उन्हें सिक्योरिटी प्रोवाइड करानी रहती है, क्योंकि चाइनीज़ का प्रेशर रहता है कि आप सिक्योरिटी प्रोवाइड कराइए हमारे इंजीनियर्स को, हमारे जो वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं। तो ये काफ़ी ख़तरनाक मामला बन चुका है। अब इस हमले की जिम्मेदारी ले ली है ब्रास ने। ब्रास ने अपने एक स्टेटमेंट में कहा है कि ये जो अभी हमला हुआ है इसके पीछे हम लोग हैं, हमने करीब पंद्रह से ज़्यादा पाकिस्तानी FC के लोगों की जान ली है और हम जल्द ही एक डिटेल स्टेटमेंट रिलीज़ करेंगे। ब्रास क्या है? ब्रास का फुल फॉर्म है बलोच राजी अजोई सांगार। ये एक बलोची भाषा में नाम है। ब्रास एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है उन सभी रेबल फाइटर ग्रुप्स का जो इस समय बलूचिस्तान की आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। तो ये एक प्रकार का अलायंस है, ग्रुप है बीएलए का, balochistan liberation army, BLF, BRA, BRG, इन सभी का ये एक अलायंस ग्रुप है और इसने ही इस हमले की जिम्मेवारी ले ली है। अब ये इकलौता हमला नहीं हुआ है, पाकिस्तान पे एक और हमला हुआ है, वो भी आज ही के दिन हुआ है। ये हुआ है North waziristan. Waziristan पड़ता है खैबर पख्तूनख्वा के इलाके में। ये इलाका काफ़ी डेंजरस है, एक आप कह सकते हैं ये पूरा ट्राइबल इलाका है, कबायलियों का इलाका है। यहाँ पे Pakistan army के सोल्जर्स को यहाँ पे निशाना बनाया गया है और इनको हिट किया गया है आईडी से। मतलब जो हमला हुआ है बलूचिस्तान में वहाँ पे आरपीजीज का यूज़ किया गया है, स्मॉल आर्म्स का, लेकिन यहाँ जो waziristan में हुआ है यहाँ पे आईडी से अटैक किया गया है और इसमें पाकिस्तान के छः लोगों की जान गई है, जिसमें एक कैप्टन साहब भी हैं और दो जो जेसीओज हैं और तीन एनसीओज हैं।
कुल मिला के छः लोग यहाँ शहीद हुए हैं और बाकी पंद्रह लोग की वहाँ शहादत हुई है और ये दोनों हमले पाकिस्तान को हिला के रख दिए हैं। पाकिस्तान में इमरजेंसी बैठक बुलाई जा रही है और उस हाईवे को तो खासकर टेम्पररी शट डाउन कर दिया गया है। वहाँ पे कॉर्डन एंड सर्च ऑपरेशन चलाए जा रहे हैं और पाकिस्तानी सेना इसका बदला लेने के लिए पूरी तरीके से उस इलाके में एक्टिव हो चुकी है। अब देखते हैं इस पर क्या रिएक्शन आता है। वैसे तो जो एक एज यूजुअल रिएक्शन है पाकिस्तान का वो ये कि इन सब हमलों के पीछे भारत का हाथ है, लेकिन ऐसा भारत का कोई हाथ यहाँ पे होता नहीं है। ये जो छः लोगों की जानें गई हैं, ये छः लोगों को मारने का जो जिम्मेदारी ली है वो ली है टीटीपी ने, तहरीक तालिबान पाकिस्तान। और तालिबान पूरी तरीके से पाकिस्तान सपोर्टेड ग्रुप है, भले ही उसमें फ्रैक्शन हो गया है, एक गुड तालिबान बन गया है, एक बैड तालिबान बन गया है। तो ये जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है ये पाकिस्तान के लिए बैड तालिबान है। लेकिन ये सब जो भी ग्रुप्स हैं टेरर ग्रुप्स, ये सब पाकिस्तान के खुद के पैदा किए हुए ग्रुप्स हैं और आज इन्हीं को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो आगे देखते हैं क्या होता है, क्या इसका कोई रिएक्शन आएगा इंडिया के कश्मीर में या क्या होता है, उसके बारे में कुछ अगर ऐसी डिटेल्स निकल के आती हैं तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।